हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन। दूसरे चैनल नितेश कुमार को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। INVESTFOREVER यहाँ पर हमारा चैनल है ट्रेडिंग दिल से, at, at the rate trading दिल से यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको हम इंस्टाग्राम पे ही मिल जाएंगे और यहाँ पर, अ, ट्विटर पे भी आपको हम मिलते हुए नजर आएंगे। एज वेल एज बात करें, अ, एक वीडियो आ चुकी है रूट मोबाइल जिसके रिजल्ट आए हैं, बाईबैक से रिलेटेड न्यूज सब चीज यहाँ पर आपको मिलती हुई नजर आएगी। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किससे रिलेटेड, हम बात करने वाले हैं GMM PFAUDLER से रिलेटेड। 20% का अपर सर्किट लगता हुआ नजर आ रहा है इस शेयर में। क्या है इस शेयर के पीछे, अ, बताने का रीजन, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ जानते हैं। बट चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को देखना मत भूलिए और लाइक करिए इस वीडियो को ताकि लोगों तक पहुंचे, लोगों को समझ में आए कि एग्जैक्टली आप किस स्टॉक्स को यहाँ पर चूज कर रहे हैं। तो GMM PFAUDLER की अगर हम बात करें तो GMM PFAUDLER एक अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा था। अगर मैं आपको यहाँ पर चार्ट दिखाऊं एक साल का, ओके 3 साल का चार्ट ले लेते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मार्केट में एक अच्छी खासी गिरावट थी, ओके, और गिरावट के बाद इस शेयर ने एक अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा था लगातार। ये शेयर, अ, लगभग चौवन सौ पचपन सौ रुपए तक यहाँ पर जाता हुआ, अ, छह हजार तक जाता हुआ नजर आया था और अभी तो ये स्प्लिट हो गया तो इस वजह से यहाँ पर कम आपको दिखाई दे रहा है। 6000 तक शेयर गया, 6000 जाने के बाद यहाँ पर एक न्यूज आई, ओके, यहाँ पर OFS आता हुआ दिखाई दिया। अगर मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर ऑफर फॉर सेल यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया था। और जैसे ही यहाँ पर ऑफर फॉर सेल की यहाँ पर न्यूज आई थी, यहाँ पर देने रखा है ऑफर फॉर सेल की न्यूज आई, तो ऑफर फॉर सेल की न्यूज आने के बाद यहाँ पर, अ, कुछ इनसाइडर ट्रेडिंग का मामला आता हुआ दिखाई दिया जिसके बारे में आज तक कोई न्यूज नहीं है। और कुछ अलग से न्यूज आती हुई दिखाई दी कि यहाँ पर, अ, बड़े-बड़े लोगों ने यहाँ पर इस शेयर में पोजीशंस बनाई थी और जैसे ही न्यूज आई थी ऑलरेडी ये शेयर, अ, उन्होंने शॉर्ट की पोजीशन बनाई थी और उन्होंने वो एग्जिट करते हुए नजर आए थे और अच्छा खासा प्रॉफिट इंट्राडे में भी लेते हुए नजर आए थे। बट अगर हम बात करें, बहुत सारे लोगों ने 6000 रुपए, किसी ने 5400 रुपए, किसी ने 5500 रुपए, किसी ने यहाँ पर 5000 रुपए ये शेयर ले रखा था। मैंने भी यहाँ पर ये शेयर 5400 रुपए में यहाँ पर बाई किया था कि यहाँ पर ये कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रही है। तो उस केसेस में यहाँ पर ये शेयर उसके बाद लगातार ये 3200 रुपए के आसपास वो 3000 तक गया, उसके बाद 5400 रुपए तक यहाँ पर एक आध दो बार आया और यहाँ पर शेयर गिरता हुआ नजर आया। बट बात करें एक लंबा पीरियड, जो टाइम वैल्यू होती है ना, वो टाइम वैल्यू यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर ने खाई और इसके बाद अब ये शेयर दोबारा यहाँ पर चलना शुरू हो गया। लगभग, अ, यहाँ पर देखिए 1765 का हाई था, ओके, और यहाँ पर हम बात करें 1612 पे ये शेयर आ गया है। अब अगला कार्यक्रम क्या है, 20% शेयर भागा क्यों, इसका रीजन बताएंगे, एज वेल एज अगला यहाँ पर ये शेयर करना क्या वाला है, what next, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। सबसे पहले कंपनी के बारे में जान लेते हैं। कंपनी यहाँ पर काम करती है GMM PFAUDLER, तो यहाँ पर ग्लास लाइन इक्विपमेंट में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है।
और इस पर्टिकुलर कंपनी का जब यहाँ पर ये न्यूज आई थी तो इसका फायदा आ, यह, ये तो शेयर नीचे जा रहा था, बट एक और कंपनी थी जिसका इसे डायरेक्ट यहाँ पर फायदा हुआ, मिलता हुआ नजर आ रहा था, जिसका नाम है एच एल ई ग्लासकोट। इस कंपनी को यहाँ पर लगातार फायदा मिलता जा रहा था और ये शेयर यहाँ पर मल्टी बैगर रिटर्न लगभग पिछहत्तर सौ रुपए, पिछहत्तर सौ पचास रुपए तक जाता हुआ नजर आया था। तो इस शेयर पे भी आपको नजरें बनानी है, आधे पे चल रहा है। और ये शेयर कहाँ से, तो यहाँ पर आप देखेंगे ना इसका चार्ट पैटर्न, तो आप यहाँ पर सरप्राइज रह जाएंगे। यहाँ पर इसने 2020 में दो सौ रुपए पे चलता था, उसके बाद सात सौ आठ सौ रुपए मल्टी बैगर रिटर्न दिए। तो ये शेयर भी एक काफी बेहतरीन है। बट हम GMM PFAUDLER की बात कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमें पैसा तो बना ही नहीं बनाना है, रिस्क भी थोड़ी सी कम चाहिए। तो ऐसे में GMM PFAUDLER is an another option and the best option. अगर हम बात करें और GMM PFAUDLER ऐसे यहाँ पर इक्विपमेंट, ग्लास इक्विपमेंट बनाता हुआ दिखाई देता है, जो कि यहाँ पर आप केमिकल में डालते हैं, केमिकल रखते हैं, उस पर उस ग्लास पे कोई असर नहीं पड़ता और सारे के सारे उसी चीज में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। ऐसे ही यहाँ पर ग्लास बनाती हुई नजर आती है। और इनका जो बिजनेस है काफी बेहतरीन बिजनेस है। आपने देख, आपने देखा होगा कि कंपनी, आ, ऐसी बहुत सारी कंपनी है जो पेरेंट कंपनी यहाँ पर अपनी छोटी-छोटी कंपनीज को खरीदती है। बट अगर हम बात करें ये जो कंपनी है इसने ही बड़ी कंपनी को यहाँ पर खरीदी है। जीएम ने GMM PFAUDLER कंपनी को यहाँ पर खरीद लिया, इसी वजह से ओएफएस आया था, फंड रेज हुआ था और इसी वजह से ये सारी कहानी होती हुई नजर आई थी। ओके, यहाँ पर शेयर गिरता हुआ नजर आया था, but the business has to be back. अगर बात करें company has to be back, और यहाँ पर कंपनी वापस आ चुकी है और यहाँ पर अगर बात करें अच्छा खासा रिटर्न देती हुई नजर आएगी। तो होप बिजनेस यहाँ पर समझ गए हैं। ऐसे ग्लासेस बनाता है, ऐसे कंटेनर बनाता है जहां पर केमिकल आप रख सकते हैं। 50% मार्केट शेयर इंडिया से आता है, बाकी यहाँ पर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से आता है। पेरेंट कंपनी यहाँ पर हमने बात कर ही ली है इससे रिलेटेड कि किस तरीके से इन्होंने एक्विजिशन किया था, वही सब चीज यहाँ पर दे रखी है जून 2022 में ये सब चीज। स्मॉल कैप कंपनी है, ओके, और इसके दूसरी कंपनी से बात करें वो भी स्मॉल कैप है, बट स्मॉल कैप में भी बेहतरीन कंपनी है ये। स्टॉक पी की बात करें 50 का यहाँ पर पी है और इंडस्ट्री का पी 24 का शेयर यहाँ पर अच्छा खासा गिरा, स्टिल यहाँ पर पी 55 का है, तो कहीं ना कहीं शेयर यहाँ पर बताता है कि हम अच्छे शेयर में हैं, बेशक से कितने भी गिरे उसके बाद कम बैक करना जानते हैं। आरओसी 14 और 16% के आसपास की है। प्लेजिंग की बात करें कोई प्लेजिंग नहीं है। डेट की बात करें 121% का डेट है, तो कंपनी के ऊपर डेट है। पीईजी रेशियो ज्यादा है, बट कंपनी का प्रॉफिट देखेंगे पिछले पांच साल में 22% के हिसाब से प्रॉफिट दिया है। सेल्स ग्रोथ की बात करें 48% के हिसाब से यहाँ पर सेल्स ग्रोथ भी हुई है। कंपनी का फेस वैल्यू दो का है, इंट्रिंसिक वैल्यू पांच सौ उनचास का और सत्रह सौ पैंसठ से सोलह सौ इक्कीस पर शेयर चल रहा है और लगभग हजार रुपए तक बारह सौ रुपए तक ये शेयर आता हुआ दिखाई दिया था। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख के आपको पता चलेगा कि कंपनी ने मल्टी बैगर रिटर्न ऑलरेडी दी है। कभी ये शेयर तीस रुपए, बीस रुपए, अठारह रुपए, सोलह रुपए पे हुआ करता था। अभी की बात करें मतलब जिसने इस कंपनी को लंबा होल्ड किया है उसे कंपनी ने अच्छा खासा रिवॉर्ड दे से यहाँ पर नवाजा है। यहाँ पर और कुछ बात करें तो कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न देती है।
डिविडेंड की बात करें, डिविडेंड इसका अच्छा नहीं मिलता है, पचास पैसे एक रुपये ऐसे डिविडेंड मिलता है। सेल्स की बात करें, कंपनी की सेल्स देखिए लगातार अच्छी चल रही थी, यहाँ पर देखेंगे, बट कंपनी ने लगातार यहाँ पर जो एक काम किया था उस वजह से यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लगातार कंपनी को उसकी वजह से लॉस होता हुआ दिखाई दे रहा था। और यहाँ पर देखिए कंपनी का शेयर नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा था, as well as company performance नहीं दे रही थी, बट अब कंपनी के रिजल्ट आए, हाईएस्ट एवर सेल्स आई है, ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे हाईएस्ट एवर है। रेवेन्यू की बात करें कंपनी के तो कंपनी का यहाँ पर सॉरी मार्जिन की बात करें तेरह परसेंट का मार्जिन है जो कि ईयरली क्वार्टरली बेस पे अच्छा खासा है। इसी वजह से आज शेयर देखेंगे तो बीस परसेंट यहाँ पर अब दिखाई देता है। एज वेल एज अगर हम यहाँ पर देखें नेट प्रॉफिट तो कंपनी का 45 करोड़ का प्रॉफिट है जो कभी नहीं आया, तो कंपनी दोबारा यहाँ पर उसी टाइप में आ गई है। तो ऐसी कंपनी क्या बताती है कि एक दो क्वार्टर, चार तीन क्वार्टर एक साल में कंपनी के बारे में नहीं पता चलता। आप एक दो क्वार्टर तीन क्वार्टर के बारे में अगर रिजल्ट बेकार आ गया तो कंपनी बेकार हो गई, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो ऐसी कंपनी कम बैक करना जानती है और यही कम बैक इसका है। कंपनी की सेल्स की बात करें, लगातार सेल्स बढ़ी है, एक सौ पचानवे करोड़ की सेल्स थी, ग्यारह और ग्यारह साल के अंदर अंदर कंपनी ने पच्चीस सौ, छब्बीस सौ, अट्ठाईस सौ करोड़ की सेल्स में बदल दिया है। बारह करोड़ का प्रॉफिट एक सौ सत्ताईस करोड़ में चेंज हो गया है। रिजर्व्स कंपनी के लगातार बढ़े, पाँच सौ पच्चीस करोड़ के रिजर्व्स है, बट साथ में बोरोइंग भी है। यही एक नेगेटिव फैक्टर है जिसकी वजह से अगर बात करें पच्चीस छब्बीस करोड़ यहाँ पर टैक्सेस देना पड़ जाता है। कंपनी का इन्वेस्टमेंट की बात करें, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, वर्क इन प्रोग्रेस में तेरह करोड़। कैश की बात करें 328 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। एज वेल एज कंपनी के प्रमोटर्स की बात करें चौवन परसेंट के शेयर यहाँ पर कंपनी के प्रमोटर्स के पास है, जो कि यहाँ पर कम होते हुए दिखाई दिए थे। एफ की बात करें ग्यारह परसेंट के शेयर एफ के पास है, यहाँ पर देख सकते हैं ये कम होता हुआ दिखाई दिया था। एफ की बात करें ग्यारह परसेंट के शेयर एफ के पास है। एफ ने लगातार यहाँ से हिस्सेदारी बढ़ाई है, जिसका फायदा अब उन्हें यहाँ मिलता है हुआ दिखाई देगा। डीआईएस की बात करें, डीआईएस ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, पब्लिक की हिस्सेदारी यहाँ पर भी थोड़ी कम होती हुई दिखाई दी है, तीस से यहाँ पर देखिए सत्ताईस पे पहुंच गए हैं। और जैसे जैसे शेयर भागेगा ओके कम होती हुई नजर आएगी। क्यों? क्योंकि बड़े लोग यहाँ पर प्लान करते हैं। और एक वीडियो आज मैं लाने वाला हूँ जहाँ पर एफ और, और यहाँ पर ऑपरेटर का क्या गेम होगा, आज आपको मार्केट में पता चलती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर कंपनी हर तरीके से अच्छी है, कंपनी जिस बिजनेस में है वो एक यूनिक बिजनेस है, यही करते हुए दिखाई देते हैं। बड़ा शेयर इनके पास है मार्केट में, तो अच्छी खासी कंपनी है। लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न हमने देखा है कि अगर जितना जो लंबा रखेगा उसे उतना अच्छा खासा पैसा मिलता हुआ नजर आएगा, मल्टी बैगर रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। शेयर आज बीस परसेंट अप है। ओके, यहाँ पर अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दिया है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसने आज एक ब्रेकआउट भी दिया है साथ में। अब यहाँ पर इसका नेक्स्ट TARGET क्या है, इसका नेक्स्ट TARGET ये है, जो ये वाला TARGET है, ये TARGET मान लीजिए सोलह सौ पचानवे या यहाँ पर मान लीजिए इसे सत्रह सौ चौसठ। अगर सत्रह सौ चौसठ को ये क्रॉस कर देता है, जो कि मुझे दिखाई देता है कि कुछ दिनों में शायद ये सत्रह सौ चौसठ को क्रॉस करने की कोशिश करेगा, यहाँ तक जाएगा। इसके बाद नीचे, जैसे कि मैं लगातार बताता हूँ, कोई चीज लगातार ऊपर नहीं जाती, कोई चीज लगातार नीचे नहीं जाती, हमेशा रिट्रेसमेंट होता रहता है। जैसे यहाँ पर नीचे गई तो यहाँ पर थोड़ा ऊपर गई, फिर नीचे गई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे गई, फिर ऊपर गई, इस तरीके से काम होता हुआ नजर आता है।
तो यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन फ़ेज़ इसने लंबा खासा गुजार लिया है। नीचे गिरने की बात करें, अगर यहाँ पर शेयर गिरा भी तो यहाँ पर मुझे लगता है कि शेयर में सब यहाँ पर इससे ज्यादा मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा। सौ दो सौ रुपए तीन सौ रुपए की आपको रिस्क लेनी पड़ेगी, बट उसके अगेंस्ट में यहाँ पर प्रॉफिट का रेशियो की बात करूँ कि यहाँ पर क्या आपको मिलता हुआ नजर आएगा, तो शेयर यहाँ पर चल रहा है। अगर आप यहाँ पर आज भी बाई करते हो, थोड़े लंबे टाइम के लिए बाई करते हैं, तो यहाँ पर देखिए 44% के रिटर्न मिलने ही मिलने हैं, इसमें कोई दोहराया नहीं है। कंपनी दोबारा कम बैक कर लिया है। यहाँ पर देखिए राउंडिंग बॉटम बना के चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी और यहाँ पर रुकने नहीं वाली, फिर और अच्छे खासे रिटर्न ये कंपनी देती हुई नजर आएगी। तो इस शेयर की तरफ आपको ध्यान देना है। GMM PFAUDLER एक बेहतरीन कंपनी है। नेक्स्ट क्या करना है, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं, वेट करना है पेशेंस के साथ। कंपनी यहाँ पर इसी तरीके से रिवॉर्ड देती हुई नजर आएगी और जिस तरीके से इसका बिजनेस है, आप यहाँ पर और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आप यहाँ पर पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर इंडिया में देखिए 50% मार्केट है और अराउंड द वर्ल्ड की बात करें वहां पर भी कंपनी का लगभग अच्छा खासा यहाँ पर मार्केट नजर आता है। तो ये कंपनी छोटी मोटी नहीं है, बड़ी कंपनी है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, क्वेश्चन हो कमेंट करिएगा, लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, इस चैनल को सब्सक्राइब, ट्विटर इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए। Thank you so much, God bless.